एक बार की बात है, सारंगपुर नामक गांव के गर्ल्स स्कूल में दो बहनों का न्यू एडमिशन होता है। वो दोनों बहनें इस गांव में अपनी माँ के साथ रहने आई थी और अब वो इस गांव के गर्ल्स स्कूल में पढ़ने आती हैं। आज दोनों बहनों का स्कूल में पहला दिन था। मम्मी को भी यही गांव मिला था। ये कितना पिछड़ा हुआ गांव लगता है। स्कूल तो देखो, स्कूल के नाम पर धब्बा है धब्बा। अगर मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करनी नहीं होती ना तो इस स्कूल में कभी पढ़ने नहीं आती। कविता, मुझे यह गांव कहीं से भी पिछड़ा हुआ नहीं लगता। देखो, अगर यह गांव पिछड़ा हुआ होता तो यहाँ स्कूल में लड़कियां नहीं पढ़ रही होती। देखो, यहाँ पर लड़कियां शिक्षा ले रही हैं। यह गर्ल्स स्कूल है। हाय, मेरा नाम अनोखी है। लगता है तुम्हारा न्यू एडमिशन है। तुम दोनों से मिलकर खुशी हुई। हमें भी तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। अब क्या तुम हमें ये बता सकती हो इलेवेंथ क्लास का सेक्शन ए और ट्वेल्थ क्लास का सेक्शन बी कहाँ पर है? इतना समय हो गया लेकिन हमें हमारी क्लास नहीं मिल रही। प्लीज़ हमें हमारी क्लास बता दो। यहाँ से सीधे जाना और राइट मुड़ जाना और उसके बाद दोबारा से सीधा जाना और राइट मुड़ जाना, वहीं पर इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास है। और हाँ, यह स्कूल थोड़ा बड़ा है, तुम न्यू एडमिशन हो, गुम जाओगे, इसलिए जो रास्ता बताया है उसी रास्ते से जाना और कहीं मत चले जाना, वरना कोई भी दुर्घटना घट सकती है। क्यों? यह स्कूल भूतिया है, यहाँ पर भूत रहते हैं जो हमारे साथ कोई भी घटना घट जाएगी। और हम कोई छोटे बच्चे नहीं हैं, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं, कोई बच्चे नहीं। अब तुम जा सकती हो, तुम्हारा धन्यवाद हमें रास्ता बताने के लिए। अनोखी ने दोनों बहनों को जो रास्ता बताया था, दोनों बहनें उसी रास्ते से अपनी क्लास तक पहुंच जाती हैं और दोनों बहनें अपनी अपनी क्लास में जाकर बैठ जाती हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन कविता अपनी क्लास में बैठे हुए अपनी क्लासमेट से कहती है, ओह अच्छा, यह लड़कियों की क्लास है और लड़कों की क्लास अलग होती है। मुझे तो लगा था कि यह सिर्फ गर्ल्स स्कूल है, मुझे नहीं पता था कि यहाँ पर बॉयज़ भी पढ़ने आते हैं। इतने दिनों बाद आज मैंने पहली बार ग्राउंड में लड़कों को देखा। उनकी क्लास भी क्या यहीं आसपास है? <laughs> कविता, ये तुम क्या कह रही हो? यह गर्ल्स स्कूल है, गर्ल्स। यहाँ पर लड़के भटकते भी नहीं हैं, पढ़ना तो बहुत दूर की बात है। क्या तुमने यहाँ किसी भी स्टाफ को लड़का देखा? नहीं, ये सिर्फ गर्ल्स स्कूल है। इतने समय से मैं भी स्कूल में पढ़ने आ रही हूँ, आज से पहले मैंने बॉयज़ नहीं देखे थे, लेकिन आज मैंने पहली बार ग्राउंड में कुछ बॉयज़ स्टूडेंट्स को खेलते हुए देखा था। मुझे लगा कि वो भी इसी स्कूल में पढ़ते होंगे, बस इसलिए पूछ लिया।
क्लास में इतना ज्यादा शोर क्यों हो रहा है? शांत हो जाओ, शांति से पढ़ाई नहीं होती है क्या? चुपचाप पढ़ाई करो, अगर तुम्हारी बकबक बंद नहीं हुई तो अभी टेस्ट ले लूंगी। कविता अपनी आंखों का धोखा समझकर बात को रफा दफा कर देती है और अपनी पढ़ाई में लग जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। कविता को दोबारा से इस स्कूल में लड़के नजर आते हैं, स्कूल यूनिफॉर्म में, एक दो नहीं बहुत सारे। यह देखकर कविता बहुत ही ज़्यादा डर जाती है। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि गर्ल्स स्कूल में बॉयज़ का क्या काम और इस स्कूल में तो बॉयज़ का आना भी मना है। इस बात का तो मैं पता लगा कर ही रहूँगी, इस स्कूल में बॉयज़ पढ़ते हैं, अगर वो पढ़ते हैं तो इस बात को छुपाया क्यों जा रहा है। कविता अब इस बात की तह तक जाना चाहती थी कि इस स्कूल में लड़के पढ़ते हैं और इस बात को छुपाया क्यों जा रहा है, और वो ये पता करने के लिए स्कूल में छानबीन शुरू कर देती है। और ऐसे ही एक दिन वो घूमते घूमते एक ऐसी जगह पर पहुंच जाती है जहां पर बहुत ही ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से पढ़ने की आवाज़ आ रही थी। अरे यह क्या, ऐसा कैसे हो सकता है? यहाँ तो स्कूल का एंड है और यहाँ से मुझे बच्चों के पढ़ने की आवाज़ आ रही है। कविता, तुझे थोड़े और आगे चलकर देखना चाहिए, आखिर वहाँ कौन सा स्कूल शुरू हो गया जहाँ से बच्चों के पढ़ने की आवाज़ आ रही है। कविता ऐसा सोचकर थोड़ा और आगे जाती है और वहाँ जाकर जो देखती है उसके होश उड़ जाते हैं, उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। वहाँ पर पढ़ाई तो चल रही थी लेकिन लड़कियों की नहीं लड़कों की, और वो लड़के भूत थे जिन्हें देखकर कविता थर थर कांपने लगती है। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि ये सब लड़के स्टूडेंट्स भूत हैं। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ये मेरी आंखों का धोखा है, हाँ मेरी आंखों का धोखा है, ऐसा नहीं हो सकता। इस स्कूल में बॉयज़ स्टूडेंट्स भूत हैं और इनके टीचर भी भूत है, चुड़ैल है, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। और और इनके टीचर क्या कह रहे हैं? हम वो सब कुछ हासिल कर लेंगे जो हम हासिल करना चाहते हैं। यहाँ पर क्या होने वाला है? आखिर इस स्कूल में चल क्या रहा है? आखिर इस स्कूल में चल क्या रहा है? कविता बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि यहाँ पर आखिर हो क्या रहा है। तभी कविता को ऐसा लगता है जैसे उसके पीछे कोई हो, और वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसके पीछे एक बहुत ही ज़्यादा भयंकर, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चुड़ैल थी, जिसे देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और वो चुड़ैल कविता को उल्टा लटका देती है और उससे कहती है, <laughs> तुमने कुछ भी नहीं देखा, तुमने गर्ल्स स्कूल में लड़कों को नहीं देखा। तीन बार कहो, तुमने यहाँ कुछ नहीं देखा, तुमने यहाँ कुछ नहीं देखा, तुमने यहाँ कुछ नहीं देखा। अगर ये नहीं कहा तो मैं तुम्हारी अभी जान ले लूंगी। जल्दी कहो, तुमने यहाँ भूत स्टूडेंट्स को नहीं देखा। मैंने यहाँ कुछ भी नहीं देखा, मैंने यहाँ कुछ भी नहीं देखा, मैंने यहाँ कुछ भी नहीं देखा। यहाँ इस स्कूल में भयंकर भूत लड़कों को पढ़ते हुए नहीं देखा। अब मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। <laughs> ये तुम्हारे आखिरी शब्द थे, अब तुम कुछ नहीं बोल पाओगी, कुछ भी नहीं। <laughs> जब तक मेरा मकसद पूरा नहीं हो जाता तब तक तुम कुछ भी नहीं कर सकती, कुछ भी नहीं। <laughs> कविता बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी। सामने चुड़ैल, वो भी इतनी ज़्यादा खतरनाक, और इस स्कूल में एक खतरनाक खेल खेला जा रहा था। इस स्कूल में बॉयज़ स्टूडेंट्स थे, लेकिन वो सभी भूत थे और इस बात से सभी गांव वाले और इस स्कूल में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स बेखबर थे। उन्हें नहीं पता था कि इस स्कूल में क्या तूफान आने वाला है, आखिर इस स्कूल में क्या खेल खेला जा रहा है। कविता सच जान चुकी थी, लेकिन वो किसी को सच नहीं बता सकती थी। कविता कुछ समय बाद अपनी क्लास में आ जाती है। तभी उसकी टीचर कविता से कहती हैं, अनिका, अब तुम ही अपनी बहन से पूछो कि वो कहाँ गई थी, पूरे दो घंटे बाद वापस आ रही है। कविता, तुम्हारे रोज रोज की शिकायत से मैं परेशान हो चुकी हूँ, मुझे भी पढ़ना होता है। आखिर तुम कहाँ गई थी? मैम कुछ पूछ रही है, जवाब क्यों नहीं दे रही हो? वैसे तो बड़ी चपड़ चपड़ करती रहती हो। कविता, तुम ठीक तो हो ना? तुम तो कांप रही हो। मैम, कविता की तबीयत ठीक नहीं लग रही, वरना वो इतने समय कभी चुप नहीं रहती। मैम, अगर आपकी परमिशन हो तो मैं कविता को घर लेकर जाना चाहती हूँ। अनिका, सिर्फ तुम्हारी वजह से आज मैं तुम्हारी बहन को माफ कर रही हूँ। अगर इसने दोबारा ऐसी कोई गलती की तो मैं इसे माफ नहीं करूँगी, समझ लेना। कविता की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। अनिका उसे अपने साथ घर लेकर आ जाती है। अनिका घर आ जाने के बाद भी कविता से बार-बार पूछती है कि वो कहाँ गई थी, लेकिन बेचारी कविता बोलने की तो कोशिश करती है, लेकिन वो बोल नहीं पा रही थी। वो गुस्से में घर का सामान इधर-उधर फेंक देती है। कविता, क्या हुआ? शांत हो जाओ, शांत हो जाओ और बताओ क्या हुआ? तुम कुछ बोल क्यों नहीं पा रही हो?
डॉक्टर के पास चलें? नहीं तो फिर तुम कुछ क्यों नहीं बोल पा रही हो? और तुम कहाँ गई थी? ऐसा तुमने क्या देख लिया जिसे देखकर तुम्हारी इतनी ज़्यादा तबीयत खराब हो गई? कविता, जब तक कुछ बोलोगी नहीं तो मुझे समझ में क्या आएगा? मम्मी ने अगर तुम्हारी ये हालत देख ली तो वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाएंगी। अनिका कविता से बार-बार पूछने की कोशिश करती है, लेकिन बेचारी कविता कुछ नहीं बता पा रही थी। अगले दिन जब अनिका स्कूल जा रही थी तो कविता उसे रोकती है। कविता, मुझे स्कूल जाना है, तुम मुझे स्कूल जाने से क्यों रोक रही हो? देखो तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम छुट्टी कर सकती हो, लेकिन मैं छुट्टी नहीं कर सकती। तुम्हें तो पता ही होगा एग्ज़ाम आने वाले हैं और मैं ट्वेल्थ क्लास में कम नंबर से पास नहीं होना चाहती। मेरा रास्ता छोड़ो और मुझे स्कूल जाने दो। मेरा रास्ता छोड़ो। कविता अनिका को स्कूल जाने नहीं दे रही थी, तभी वो एक नोटबुक लेकर आती है और अनिका को दे देती है और उसमें जो भी लिखा था उसे पढ़कर अनिका के होश उड़ जाते हैं। ये तुमने क्या लिखा है? उस स्कूल में एक चुड़ैल है और वहाँ पर लड़के पढ़ते हैं और वो सभी लड़के भूत हैं। तुम्हारी आवाज़ भी उस चुड़ैल ने ही छीनी है। उस चुड़ैल का और उन सभी भूतों का कोई बड़ा मकसद है जिसे वो पूरा करना चाहते हैं गर्ल्स स्कूल के जरिए। कविता, ये तुम क्या कह रही हो? क्या ये सच है? अगर ये सच है तो हमें स्कूल के प्रिंसिपल को बताना चाहिए। नहीं बता सकते? मगर क्यों? कविता दोबारा से अनिका को लिखकर बताती है, आज स्कूल से कुछ स्टूडेंट्स गायब होने वाली हैं, तुम्हें उन्हें बचाना होगा। अनिका को समझ में नहीं आ रहा था कि वो उन सभी स्टूडेंट्स को कैसे बचाएगी और वो कविता से वादा कर कर स्कूल में पहुंच जाती है और वहां जाकर पता चलता है कि स्कूल से दस स्टूडेंट्स गायब हो चुकी हैं। कहाँ गई किसी को कुछ नहीं पता। कविता ने सही कहा था, स्कूल से दस स्टूडेंट्स गायब हैं। अगर मैंने किसी को भी सच बताया तो उसकी जान चली जाएगी। मैं अपनी बहन की जान का सौदा नहीं कर सकती, लेकिन मैं हाथ पर हाथ धरे भी तो नहीं बैठे रह सकती। उन सभी स्टूडेंट्स को कहाँ ढूंढूं? देखिए, इस स्कूल में शोर करने से, हंगामा मचाने से सच्चाई बदल नहीं जाएगी। आपकी बेटियां गायब नहीं हुई हैं। देखिए मुझे क्या मिला है, चिट्ठी जिसमें साफ-साफ लिखा है कि वो पढ़ना बिल्कुल नहीं चाहती थी, वो एक्टिंग करना चाहती थी, इसलिए वो अपना सपना पूरा करने के लिए जा चुकी हैं। अब जाइए और अपनी बेटियों को वहाँ ढूंढिए, यहाँ नहीं। ये सब झूठ है। उस चुड़ैल ने झूठी चिट्ठी प्रिंसिपल मैम तक पहुंचाई है। बेचारी लड़कियां कहाँ होंगी? वो चुड़ैल उन्हें कहाँ लेकर गई होगी? मैं क्या करूं? क्या कुछ भी समझ में नहीं आ रहा।
अगर मैं वहाँ गई तो शायद कविता की तरह मेरा भी वैसा ही हाल हो। मुझे बहुत ही ज़्यादा सावधानी से काम लेना होगा, मुझे उन सभी स्टूडेंट्स को बचाना होगा। अनिका, कहाँ जा रही हो? तुम्हें समझ में नहीं आ रहा? प्रिंसिपल मैम ने दो दिन की छुट्टी दी है, घर जाओ। पहले ही स्कूल का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है उन दस स्टूडेंट्स की वजह से। अगर उन्हें अपना शौक पूरा करना ही था तो अपने घर से भाग जाती, स्कूल आकर भागने की क्या ही ज़रूरत थी। और भी स्टूडेंट्स पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। गलत कदम उठाने से पहले कुछ सोचते ही नहीं है क्या कर रहे हैं और क्या नहीं। बेचारे मासूम स्टूडेंट्स, उनकी जान दांव पर लगी है और उनके बारे में यहाँ इतना बुरा बुरा सोचा जा रहा है। प्रिंसिपल मैम को बताऊं या नहीं कि यह स्कूल भूतिया स्कूल है, यहाँ पर भूत रहते हैं और उन्होंने ही इस स्कूल के स्टूडेंट्स को गायब किया है। नहीं बता सकती, मुझे घर जाना होगा। अनिका घर जाने के बाद अपनी बहन को सब बताती है। तभी कविता उसे आगे का प्लान बताती है कि वो क्या कर सकती हैं। हम उस भूतिया गर्ल्स स्कूल में रात को जा सकते हैं, ठीक है। अनिका अपनी बहन की बात मान जाती है और वो रात होने का इंतज़ार करती है। यह घंटे अनिका के ऊपर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल बीतते हैं और जब रात हो जाती है तो दोनों बहनें स्कूल में आ जाती हैं और जैसे ही वो स्कूल में आती हैं वैसे ही उन्हें बहुत ही ज़्यादा डरावनी डरावनी आवाज़ आनी शुरू हो जाती हैं। कविता, मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है, यहाँ तो बहुत ही ज़्यादा डरावनी डरावनी आवाज़ आ रही है। यह आवाज़ वहाँ से आ रही है, मुझे लगता है हमें वहाँ जाना चाहिए। दोनों बहनों को बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था और वो डरते डरते जहाँ से आवाज़ आ रही थी वहाँ जाती हैं तो वो सभी स्टूडेंट्स दुल्हन बनी खड़ी थी और वो सभी भूत दूल्हे बने खड़े थे और वो चुड़ैल अनाप शनाप मंत्र बड़बड़ा रही थी। <laughs> आज अमावस की रात है, आज भूतों की शादी होगी और उसके बाद आने वाली अमावस की रात बीस और स्टूडेंट्स की भूतों से शादी होगी। <laughs> और उसके बाद हम जो हासिल करना चाहते हैं वो आसानी से कर लेंगे। <laughs> किसी को पता भी नहीं है कि इस भूतिया स्कूल में क्या षड्यंत्र रचा जा रहा है, किसी को भी नहीं पता। एक बार ये शादी हो जाए फिर ये सिलसिला चलता रहेगा, चलता रहेगा। <laughs> बेचारी मासूम लड़कियां स्कूल में शिक्षा लेने आती हैं, उन्हें क्या पता था कि एक दिन उनकी शादी भूतों से हो जाएगी। <laughs> नहीं, ये नहीं हो सकता, मैं इन मासूम स्टूडेंट्स की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने दूंगी। मैं इनकी शादी भूतों से नहीं होने दूंगी। इस भूतिया स्कूल से इन सभी भूतों को और इस चुड़ैल को भगा कर रहूंगी। मैं मैं इसे इसके नापाक इरादों में कामयाब नहीं होने दूंगी। वो चुड़ैल बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही थी और वो सभी भूत भी बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहे थे कि तभी अनिका उनके सामने चली जाती है। अनिका को अपने सामने देखकर चुड़ैल बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है और उसे हवा में लटका देती है। तेरी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? मुझे नीचे उतारो दुष्ट चुड़ैल, मैं सब कुछ जान चुकी हूँ। ये भूतिया स्कूल है और मैं तुझे तेरे खेल में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी, नहीं होने दूंगी। इन मासूम स्टूडेंट्स की ज़िंदगी तुझे खराब नहीं करने दूंगी, नहीं करने दूंगी। छोड़ मुझे, नीचे उतार। चुड़ैल को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उसे ज़मीन पर पटक कर मारती है और उसके बाद उसे रस्सियों से बांध देती है। अनिका ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है कि वो ऐसा नहीं होने देगी, वो ऐसा नहीं होने देगी। चुड़ैल जो मंत्र पढ़ रही थी उसे वो मंत्र पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा था और उसके बाद कविता वहाँ आ जाती है और आग लगा देती है। आग से चुड़ैल और उसके भूत बहुत दूर भाग जाते हैं। कविता जल्दी से अनिका की रस्सियां खोल देती है और उसके बाद दोनों बहनें और वो सभी स्टूडेंट्स मिलकर उन सभी भूतों को और चुड़ैलों को एक क्लासरूम में बंद कर देती हैं और सुबह तक वहीं रहती हैं। सुबह होने के बाद प्रिंसिपल मैम और उन सभी टीचर्स को सच्चाई बताती हैं। ये स्कूल भूतिया था, इस स्कूल में भूत और चुड़ैल रहते थे और वो इस स्कूल की लड़कियों से अपने भूतों की शादी करवाना चाहती थी। अनिका, कविता, अगर तुम सूझबूझ से काम नहीं करती तो शायद हमें कभी पता ही नहीं चलता कि यहाँ हो क्या रहा है। इन सभी भूतों को और चुड़ैलों को तो सज़ा मिलकर ही रहेगी। और उसके बाद उस क्लासरूम को आग के हवाले कर दिया जाता है और उस क्लासरूम में जितने भी भूत थे, जितनी भी चुड़ैल थी, वो सब जलकर राख हो जाती हैं। उस भूतिया गर्ल्स स्कूल को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाता है क्योंकि यहाँ पर भूतों की और चुड़ैलों की आत्माएं रहती थी। उन्होंने अभी भी इस स्कूल का पीछा नहीं छोड़ा था।